है। अगर दोस्तों आप वृद्धावस्था पेंशन अप्लाई करते हैं तो आपको सरकार की तरफ से पाँच सौ रुपये प्रति माह दिए जाते हैं। सो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं कि वृद्धावस्था पेंशन कैसे online अप्लाई करेंगे, कौन-कौन से यहाँ पर डॉक्यूमेंट लगेंगे, इसके साथ में दोस्तों यहाँ पर कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, ये पूरी डिटेल हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर दोस्तों आप भी अप्लाई करना चाहते हो और पाँच सौ रुपये प्रति माह का लाभ लेना चाहते हो तो इस वीडियो में शुरू से आखिरी तक बने रहिए। यहाँ पर हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर हम वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों वृद्धावस्था पेंशन online अप्लाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट इस पेज पर ओपन हो जाओगे। देन दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वृद्धावस्था पेंशन, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले हम करेंगे पात्रता की बात। हम पात्रता के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों अप्लाई करने के लिए आयु 60 वर्ष से 150 वर्ष तक होनी चाहिए। इसके साथ में जो यहाँ पर आय प्रमाण पत्र लगेगा, यहाँ पर दोस्तों अगर ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो छियालीस जीरो अस्सी आय होना चाहिए, या फिर शहरी क्षेत्र से हैं तो छप्पन हज़ार चार सौ साठ आय होना चाहिए। और कोई भी योजना में अगर आप पेंशन ले रहे हैं तो यहाँ पर आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि आप पात्र व्यक्ति नहीं हैं। यहाँ पर दोस्तों मासिक अनुदान पाँच सौ रुपये आपको प्रतिमाह दिया जाएगा। इसके साथ में यहाँ पर पासपोर्ट साइज फ़ोटो और आवेदक का आय प्रमाण पत्र होना चाहिए। online आवेदन करने के लिए यहाँ पर online आवेदन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट क्लिक करेंगे, आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट लगती है अपनी डिस्ट्रिक्ट को दोस्तों चूज करेंगे। देन दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, आप नगरीय हैं या फिर ग्रामीण से हैं, जो भी हों वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। देन दोस्तों उसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं तहसील क्लिक करेंगे, आपकी कौन सी तहसील है सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर टाउन क्लिक करेंगे, आपका कौन सा टाउन है सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर वार्ड, आपका कौन सा वार्ड लगता है वो आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर जो भी आपके आधार कार्ड पर नाम हो दोस्तों वही आप यहाँ पर नेम टाइप करेंगे। मेल है या फीमेल आप चूज करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ, कैलेंडर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर पति का नाम टाइप करेंगे या फिर जेंट्स हैं तो पिता का नाम टाइप करेंगे। यहाँ पर श्रेणी क्लिक करेंगे, कौन सी श्रेणी है, जनरल है, मिनॉरिटी है, ओबीसी है, एससी, एसटी, जो भी हो दोस्तों आप चूज़ करेंगे। मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, फुल एड्रेस टाइप करेंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा बैंक का विवरण देना होगा, तो इसके लिए क्लिक करेंगे। आपकी कौन सी बैंक है, अपनी बैंक को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर शाखा का नाम क्लिक करेंगे। आपकी कौन सी शाखा है, अपनी शाखा को दोस्तों सेलेक्ट करेंगे। जैसे दोस्तों शाखा का नाम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आईएफएससी कोड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर टाइप करेंगे। इसके बाद में जो आय प्रमाण पत्र है, आय प्रमाण पत्र पर दोस्तों आवेदन संख्या आपको देखने को मिलती है, वो आवेदन संख्या यहाँ पर टाइप करेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं कि आय प्रमाण पत्र पर क्रमांक नंबर होगा, यानी कि इनकम सर्टिफिकेट नंबर होगा, वो नंबर यहाँ पर आप टाइप करेंगे। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो अपलोड करेंगे जो 20 केबी तक होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों एक आयु प्रमाण पत्र यानी कि बर्थ सर्टिफिकेट आप अपलोड करेंगे जो पीडीएफ में और 200 केबी के अंदर होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आप डिक्लेरेशन देखने को मिल जाएगी, इसे एक्सेप्ट करेंगे, ये कैप्चा यहाँ पर फिल करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। देख सकते हैं कि वृद्धावस्था पेंशन पंजीकरण फॉर्म सफलतापूर्वक भरा जा चुका है। आपका पंजीकरण संख्या, ठीक है, इस पंजीकरण संख्या को दोस्तों आपको कॉपी करना है। देन इसके नीचे दोस्तों देख सकते हैं कृपया आवेदन की स्थिति के लिए यहाँ पर क्लिक करें और लॉगिन करें, आप क्लिक करेंगे। इसके बाद में इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट पेंशन स्कीम क्लिक करेंगे। यहाँ पर कौन सी पेंशन आपने अप्लाई किया है वो अपनी चूज़ करेंगे। यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर दोस्तों आप टाइप करेंगे और यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप करेंगे और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में दोस्तों जो भी आपने मोबाइल नंबर फिल किया हो उस पर एक ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी फिल करेंगे। देन दोस्तों ये कैप्चा, ये कैप्चा आप यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद में लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि सेटअप वन कंप्लीट हो चुका है। हमें यहाँ पर सेटअप टू, सेटअप थ्री कंप्लीट करना है। इसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर application pending for final lock click करेंगे। इस तरीके से पूरी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी जो भी आपने फॉर्म में फिल किया हुआ होगा। ऊपर को स्क्रॉल करेंगे। आप दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर एक्सेप्ट करना है और इसके बाद में जो भी यहाँ पर आपको कैप्चा देखने को मिल रहा है, ये कैप्चा यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद में दोस्तों ये फॉर्म पूरा आपको चेक कर लेना है कि कहीं आपने कुछ गलत तो नहीं फिल किया है। अगर आपने कुछ भी करेक्शन किया है उसके बाद में यहाँ पर अपडेट डिटेल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, या फिर आपने बिल्कुल पूरा फॉर्म सही भरा हुआ है तो डायरेक्ट आप यहाँ पर फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ओके के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि success form final submitted, okay के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि सेटअप टू कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से हम यहाँ पर सेटअप थ्री कंप्लीट करेंगे, इसलिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से डैशबोर्ड पूरा देखने को मिल जाएगा। ऊपर को स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आप आधार नंबर टाइप करेंगे।
और यहाँ पर दोस्तों एक्सेप्ट करेंगे, ये कैप्चा यहाँ पर फिल करेंगे और क्लिक फॉर आधार ऑथेंटिकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपको सामने एक पॉपअप देखने को मिलेगा। ओके के बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ओके के बटन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा सेटअप थ्री भी कंप्लीट हो चुका है, वेरीफाई हो चुका है। अब इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रिंट एप्लीकेशन, क्लिक करेंगे, ओके के बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में दोस्तों पूरा फॉर्म हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इस फॉर्म को हमें यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसे प्रिंट कर लेंगे। और दोस्तों फॉर्म प्रिंट करने के बाद में आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फ़ोटो, इसके साथ में दोस्तों यहाँ पर बैंक पासबुक, ये सहित आपको डॉक्यूमेंट समाज कल्याण विभाग में जमा कर देना है और यहाँ पर आपकी पेंशन अप्रूव कर दी जाएगी। इसके बाद में हर महीने आपको पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। अगर दोस्तों वीडियो में जानकारी सही लगी है तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगर कोई भी मन में डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।